Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं vision IAS की PT 365 जो कि हमारी कल्चर की है। तो कल्चर की एक लेसन ही आपकी आई है। अब यहाँ पे मैं दूसरी लेसन यहाँ पे प्रोवाइड करने वाली हूँ। तो सेकेंड लेसन में अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे स्टुको स्कल्पचर्स से। तो इससे पहले जो मेगालिथिक कल्चर है, साथ ही साथ Amaravati school of arts, Gandhara school of arts, ये सारे में हम लोग ने डिफरेंस भी देखा था। तो फर्स्ट पार्ट अगर आप लोग नहीं देखे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लेलिस्ट में आकर आप लोग देख सकते हो और भी टॉपिक्स के आपको PT 365 की लेसन यहाँ पे मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज के लेसन। तो स्टार्ट करते हैं स्टुको स्कल्पचर्स के बारे में। तो न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि कुछ आर्कियोलॉजिस्ट ने, आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा एक लाइफ साइज जो है स्टुको स्कल्पचर्स यहाँ पे पाया गया है, वो भी कहाँ पे, तो तेलंगाना के बुद्धिस्ट साइट से। और ये बताया जा रहा है कि ये लार्जेस्ट अब तक जो हमारे कंट्री में जितना भी आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं वो खुदाई के दौरान जो है एक्सवेशन करके वो यहाँ पे आ, कुछ चीज़ें देखते हैं। तो इसमें जो है आज तक जो यहाँ पे आपका जितना भी स्कल्पचर्स मिला है बुद्धिस्ट साइट में, ये सबसे बड़ा बताया जा रहा है। यहाँ पे आप लोग देखोगे कि पानीगिरी हिलॉक है, तो पानीगिरी हिलॉक के बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। ये एक प्रोमिनेंट बुद्धिस्ट साइट है जो कि तेलंगाना में है। देखिए इसी तरीके बन जाता है। पानीगिरी हिलॉक कहाँ है, आपका मैचिंग मैचिंग के टर्म्स में भी क्वेश्चंस बन सकता है। तो ध्यान रखिएगा कि ये तेलंगाना में है। साथ ही ये भी आपका पाया गया था 2001 में जब खुदाई वगैरह हुआ था, तो उससे भी इसको अनर्थन किया गया था। सेकंड है कि ये जो स्कल्पचर्स वेल्थ होते हैं ना, इस तरीके के साइड से एक ग्रेजुअल ट्रांजिशंस देखने को मिला है, जो कि सतवाहना पीरियड से लेकर जो इशुवाकू जो पीरियड था ना, उसके बीच में एक अच्छा खासा ट्रांजिशंस देखने को मिला है। काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स भी लगाया गया है कि पानीगिरी को जो है टूरिस्ट मैप में यानी कि बुद्धिस्ट सर्किट में इसको यहाँ पे प्लेस किया जाए। बुद्धिस्ट सर्किट आप लोगों को पता होगा कि हमारे इंडिया में जो है ना, जहाँ जहाँ बुद्धिस्ट बुद्धा जी की जो आपकी साइट है उसको कनेक्ट करके यहाँ पे बुद्धिस्ट सर्किट भी बनाया जा रहा है। महास्तूप जो है, महास्तूप है, चैत्यगृह, यहाँ पे वोटिव जो आपका स्तूप है, पिलर्ड कॉन्ग्रीगेशंस हॉल्स है, ये सब चीज़ जो है कहाँ पे किस पीरियड में आपका बिलोंग करता है, तो ये सतवाहना पीरियड में आपको देखने को मिलेगा। ये जो साइट है ना आपका पानीगिरी हिलॉक, ये आपका बिगेस्ट ट्रेनिंग और ध्याना केंद्र है, वो भी आप कहाँ पे, तो ये आपका बुद्धिस्ट मॉन्क के लिए है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। हल्का फुल्का आप लोग को ध्यान रखना है, ज़्यादा एकदम ईच एंड एवरी डिटेल्स आप लोग को इतना ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है और आप लोग याद भी नहीं कर पाओगे उतना। अब यहाँ पे स्टुको आर्ट के बारे में अगर हम लोग देखें तो स्टुको को यूज़ किया जाता था डेकोरेटिव के लिए, जैसे कि आपके दीवार वगैरह में वॉल वगैरह या फिर सीलिंग है उसमें अगर डेकोरेट करना था तो स्टुको का इस्तेमाल किया जाता था। ये एज ए स्कल्पचर्स और आर्टिस्टिक मटेरियल्स का। ट्रेडिशनल जो स्टुको है ना, ये आपका किस चीज़ से बना होता है, तो लाइम है, चूना है, मिट्टी है, पानी है। और वही अगर आज के डेट का स्टुको आप देखोगे तो ये आपका बना रहता है पोर्टलैंड सीमेंट से, सैंड से, वाटर से। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा। प्लास्टरिंग मटेरियल में ये गीले में आपका अप्लाई किया जाता है। साथ ही साथ जो है इंडियन आर्किटेक्चर में अगर देखें तो स्टुको का इस्तेमाल किया जाता है एज अ मटेरियल जो कि स्कल्पचर्स का, वो भी आर्किटेक्चर कॉन्टेक्स्ट में।
स्टुको आर्ट आप देखोगे तो ये पहले जो है ना गंधारा रीजन में देखा जाता था, जो कि पेशावर और नदर्न पाकिस्तान वाला रीजन था। और मेनली ये आपका मोनास्ट्री कॉम्प्लेक्स में यूज़ होता था, जैसे कि स्कल्पचर्स आर्ट नालंदा का या विक्रमशिला मोनास्ट्रीज का आप देखोगे। ड्राविडा आर्किटेक्चर में अगर हम लोग देखें, साउथ में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे स्टुको फिगर्स जो है, हंड्रेड ऑफ स्टुको फिगर्स जो है विमानों को डेकोरेट करने के लिए किया जाता था। यानी कि ड्राविडा स्टाइल जो टेंपल होते हैं ना, उसमें जो विमाना होता है उसी को डेकोरेट करने के लिए स्टुको का इस्तेमाल होता था। तो कई जगह हम लोग देख लिए कि वैरायटी ऑफ इसकी जो है ना इस्तेमाल है और बहुत जगह जो है इसका इस्तेमाल किया जाता था। तो हल्का फुल्का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो ये टॉपिक है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उस पर ज़्यादा मैं प्रेशर देने वाली हूँ, फोकस करके मैं आपको बता दूंगी, तो आप लोग भी जो है टॉपिक पे स्टार मार्क करके रखो। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है उनके द्वारा मरकटेश्वर ग्रुप ऑफ टेम्पल को रीस्टोर किया गया है, जो कि महाराष्ट्र का है। तो ये जो आपको देखने को मिलेगा साउथ, दो तरीके के टेम्पल का स्टाइल होता है, एक तो आपको नॉर्थ का देखने को मिलेगा और साउथ का। नॉर्थ की जो यहाँ पे टेम्पल स्टाइल होती है उसको हम लोग नगारा कहते हैं। तो डोंट बी कंफ्यूज, ये एन से आपका नॉर्थ हो गया और एन से नगारा हो गया, तो इस तरीके से याद कर सकते हो। साउथ का आपका ड्राविडा होता है, ड्राविडियन स्टाइल, और यही दोनों की मिक्सचर जो होती है ना उसको हम लोग विहारा स्टाइल कहते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, ये टेम्पल स्टाइल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी। तो नगारा स्टाइल ऑफ टेम्पल में आप आर्किटेक्चर में देखोगे तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। आइए थोड़ा डिटेल में चलते हैं और डिफरेंस बताती हूँ मैं कि नगारा और द्रविडियन जो टेम्पल आर्किटेक्चर है उसमें क्या डिफरेंस है। तो ये देखिए ये नगारा है, यानी कि नॉर्थ ईस्ट की, नॉर्थ की आपको देखने को मिलेगा ये टेम्पल है। ये आर्किटेक्चर मेन खजुराहो का है और हम लोग मिनी खजुराहो के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें जो क्या देखने को मिलेगा, ये अमलाका है इस तरीके से, और सबसे ऊपर क्या होता है, कैलाश, कैलाश होता है। उसके बाद यहाँ पे सिखारा है, ये जो लंबा सा आपको देखने को मिलता है इसको सिखारा कहते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस तरीके का और कुछ डिज़ाइन है जिसको यहाँ पे सब्सिडरी सिखारा कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे अंतराला है, ये वाली चीज़ें कुछ यहाँ पे अंतराला है। फिर यहाँ पे गर्भ गर्भगृह है, ठीक है, यहाँ पे घर के अंदर यानी कि श्री यहाँ पे सिखारा के अंदर आपको जो है गर्भगृह देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे मंडप है, हॉल होता है, महामंडप है, एक बहुत बड़ा हॉल होता है। फिर अर्ध मंडप है, छोटा सा हॉल होता है। फिर यहाँ पे जगाती है जिसको प्लेटफॉर्म कहते हैं। फिर आपका यहाँ पे बेस प्लेटफॉर्म है जिसको यहाँ पे अधिष्ठाना कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को ध्यान रखना है। इसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नदन स्टाइल है, ये आपका सदर्न स्टाइल है। तो नदन स्टाइल में अमलाका होता है, लेकिन सदर्न स्टाइल में अमलाका नहीं होता है, यहाँ पे आपका कैपस्टोन होता है। गर्भगृह दोनों में देखने को मिलेगा, नॉर्थ में भी और साउथ में भी। आपका विमाना देखने को मिलेगा। इस तरीके का जो स्टाइल है ये विमाना है जो कि आपको द्रविडियन में देखने को मिलेगा, यहाँ नॉर्थ में देखने को नहीं मिलेगा। मंडप दोनों जगह है और प्लिंथ आपका दोनों जगह है और शिखार, सिखारा जो है ना, ये सिखारा ये सिर्फ नॉर्थ में देखने को मिलेगा, साउथ में देखने को नहीं मिलेगा। तो ये नागारा टेंपल देख सकते हैं जो नॉर्थ की आपको टेंपल देखने को मिलेगा। साउथ की टेंपल इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा भव्य होती है, साथ में इसमें एक्सटेंसिव, अ, एक्सक्लूसिव आपको डेकोरेशंस देखने को मिलेगा। यही दोनों के अगर हम लोग मिश्रण देखें तो वेसारा है। तो वेसारा जो है ना, वेसारा, अ, मैं विहारा बोल दी थी, सॉरी अगर मैंने कुछ गलत पहले बोल दिया था। तो ये विसारा है, विसारा में देख सकते हैं कि इस तरीके के नगारा का ये है और द्रविड़ा का ये बेस वाला लिया गया, तो इन दोनों का मिश्रण है। ओके, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे डिफरेंस है, तो इसको आप लोग ध्यान में रख के चलिएगा। तो इसी में अगर हम लोग थोड़ा और डिटेल देख लेते हैं, मिनी खजुराहो के बारे में बातें क्यों की जा रही है। ग्रुप ऑफ टेम्पल है जिसको नाइन्थ से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में बनाया गया है और इसमें ट्वेंटी फोर डिफरेंट टाइप के यहाँ पे टेम्पल्स हैं। ये जो नाम है ये मेन टेम्पल से दिया गया है जो कि लॉर्ड शिव के ऊपर है और इसको मखडेश्वर कहते हैं या फिर मरकंडादेव टेम्पल कहते हैं जो कि आपका मरकंडा विलेज में है। और ये रिवर कौन सी है तो वेन गंगा रिवर में आपको देखने को मिलेगा। फेमसली इसको मिनी खजुराहो या फिर खजुराहो और विदर्भा भी कहते हैं। तो नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, कई बार क्या होता है ना कि दूसरे नाम से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो यू मे बी कंफ्यूज। और ये आपका शैव है, यहाँ वैष्णव है और शक्ति फेथ है, इन सारी चीज़ों पे बिलीव किया जाता है, इन सारे गॉड्स पे बिलीव किया जाता है। ये जो टेम्पल है ना, ये temple Nagara group of temple है, क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है कि यहाँ पे, अ, जो आपका मिनी खजुराहो है क्या वो द्रविडियन स्टाइल है या फिर नगारा स्टाइल है। So remember it, it is from Nagara group of temple. यहाँ पे बिलीव किया जाता है कि लाइटनिंग स्ट्राइक जो है ना वो दो साल पहले हुआ था, जिससे कि कोलैप्स हो गया था सिखारा। जो सिखारा आप लोग देखते हो कि ऊपर में इस तरीके का रहता है, तो ये आपका कोलैप्स हो गया था लाइटनिंग स्ट्राइक, यानी कि जो, अ, बिजली गिरती है ना उसी से जो है यहाँ पे, अ, आधा जो पोर्शन है इस मंदिर का वो यहाँ पे ख़त्म हो गया था। उसके बाद गॉन रूलर जो थे वो वन ट्वेंटी ईयर्स पहले उन्होंने यहाँ पे ट्राई किया था कि फिर से इस टेम्पल को बनाया जाए, फिर से रिस्टोर किया जाए, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अब आते हैं बृहद, अ, बृहदेश्वर टेम्पल के बारे में। तो कुछ थोड़ा बहुत टेम्पल के बारे में आप लोगों को ध्यान होना चाहिए। रिसेंटली जो है कुंभ महा कुंभ अभिषेकम सेरेमनी जो है वो आपका किया गया था बृहदेश्वर टेम्पल में, और वो भी ट्वेंटी थ्री इयर्स के बाद। तो ये कुंभ अभिषेकम जो सेरेमनी है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में देखने वाले हैं। और ये जो सेरेमनी हुआ है ये तेईस साल के बाद हुआ है इस टेम्पल में, इसलिए अगेन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कुंभ अभिषेकम अगर हम लोग देखें तो ये एक सेरेमनी है, हिंदू टेम्पल का एक पार्ट है। कुंभ का मतलब क्या होता है, हेड, डिनोट, ठीक है, जो कि सिखारा को या फिर क्रॉन, किसी भी टेम्पल का जो ऊपर इस तरीके से क्रॉन होता है ना उसी को कहते हैं यहाँ पे कुंभ। ओके, और अभिषेकम का मतलब क्या होता है कि रिचुअल बाथिंग, यानी कि यहाँ पे आप लोग देखते हो कि गंगा स्नान करने गए हैं तो इस तरीके से ही गंगा नदी में गंगा स्नान करने के लिए जाते हैं, तो रिचुअल बाथिंग है, यानी कि अपने अपने हिसाब से जो है ना ये लोग स्नान करते हैं। तो कुंभ अभिषेकम ये ध्यान रखिएगा, इसका मीनिंग क्या है। बृहदेश्वर टेम्पल जो है ना यहाँ पे आप लोग को लॉर्ड शिव देखने को मिलेंगे, शिव भगवान है यहाँ पे, और ये तमिलनाडु में आपका लोकेटेड है। और किस रिवर के किनारे है तो कावेरी रिवर है। इसको यहाँ पे पेरियार कोविल भी कहते हैं, राजा राजेश्वर टेम्पल भी कहते हैं और राजा राजेश्वरम भी कहते हैं। तो हर एक टेम्पल का जो दो तीन नाम है ना इसको भी नोट डाउन करके रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगेन ये इंपॉर्टेंट है कि द्रविड़ा स्टाइल की टेंपल है क्योंकि साउथ की टेंपल है, तमिलनाडु में पाई जाती है। और ये चोला एम्पायर जो राजा राजा वन है, जो हम लोग भी देखे थे चोला डायनेस्टी जब देख रहे थे तब उस समय जो है राजा राजा वन के कार्यकाल में इसको बनाया गया था। ये द्रविडियन आर्किटेक्चर का बहुत ही बड़ा सा एक लार्जेस्ट टेम्पल आप देखोगे कि इस तरीके का एग्जाम्पल है। और ये इतना इंपॉर्टेंट टेंपल है कि टेंपल जो है यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का भी ये पार्ट है और इसको ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स के नाम से रखा गया है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर देखेंगे तो दो भी है, यानी कि यहाँ पे टेंपल एट गंगई कोंडला चोलम है जो कि हम लोग देखे थे आंध्र प्रदेश वाले रीजन में है। और साथ ही यहाँ पे अरे एरावस ऐरावतेश्वर टेंपल जो कि यहाँ पे दारासुरम में है। तो ये दोनों टेंपल हम लोग देखे थे जब हम लोग स्टडी कर रहे थे चोला डायनेस्टी। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे आपका गंगई कोंडलम चोलापुरम है जो कि ये आंध्र प्रदेश वाले रीजन में है। ये मदुरई है, यहाँ पे कोयम्बटूर है, तो ये तमिलनाडु वाला रीजन भी आप लोग देखते हुए चलिएगा, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे देख लेते हैं द्रविडियन आर्किटेक्चर में जो कि हम लोग देख चुके हैं, इसमें गोपुरम होता है। सबसे एक डिफरेंस ये भी है कि इसमें गोपुरम होता है लेकिन नगारा में आपको नहीं देखने को मिलेगा, तो ये थोड़ा सा थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा। अब आते हैं देख लेते हैं चोला आर्किटेक्चर के बारे में। तो यहाँ पे Dravidian style of art and architecture देखने को मिलता है। साथ ही ये जो इसमें परफेक्शंस है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा परफेक्शन देखने को मिला है। द्रविडियन स्टाइल अगर किसी की डायनेस्टी में बहुत ज़्यादा फला फुला है तो वो है चोला। चोला के बाद आपको पल्लव स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर भी देखने को मिलेगा। साथ ही फेमस अगर टेम्पल देखेंगे इस समय का कौन कौन सा है तो सबसे फेमस तो गंगई कोंडला चोलापुरम है जो कि राजेंद्र फर्स्ट के द्वारा बनाया गया था। एक शिव टेम्पल है भगवान शिव भगवान जी की। साथ ही नर्थमलाई है और कोंडुम कोडुम्बलौर है जो कि आपका पुडुकोट्टई डिस्ट्रिक्ट में है और साथ ही साथ ये तिरुचिपल्ली वाली डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा। तो कुछ टेम्पल्स जो है आपकी, जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि तमिलनाडु वाली बुक आप लोग पढ़ते हो तो उसमें भी आप लोग का इस तरीके से जितनी भी टॉपिक्स होती है वो आपका कवर हो जाता है। लेकिन CURRENT AFFAIRS के साथ ऐसे ही आप लोग अगर जोड़ के पढ़ते जाओगे तो आपका जो टॉपिक है ना वो रिविजन भी होते जाता है और बेटर अंडरस्टैंडिंग आपकी क्रिएट भी होती जाती है। डोम शेप्ड शिखारा और कैलाश है, कलाश है, यानी कि कलश वगैरह जो रखा रहता है, इस तरीके से आप लोग देखते हो कि डोम शेप्ड है और इसके ऊपर इस तरीके से कलश रखा जाता है, तो इसको शिखारा कहते हैं और ये आपका कलश है जो कि आपका टॉप ऑफ गोपुरम में देखने को मिलेगा, गोपुरम के ऊपर होता है। चोला टेम्पल्स अगर हम लोग देखें तो उसमें स्कल्पचर्स और ऑर्नामेंटल वर्क्स हैं, तो इस तरीके से काम किया जाता है। बहुत सारे टेम्पल्स हैं जिसमें कि पीलर्ड मंडप्स हैं, यानी कि मंडप बड़े हॉल होते हैं और इसमें इस तरीके का पीलर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो है अर्ध मंडप है, महामंडप है, नंदी मंडप है। तो मंडप जो है वो हॉल जैसा होता है, जैसे हर घर में भी या फिर आप लोगों को डुप्लेक्स वगैरह में भी जो हॉल देखने को मिलता है तो वो सब मंडप होते हैं। स्टोन और मेटल स्कल्पचर्स देखें तो वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चोला किंग टेम्पल्स में पाए जाते हैं। और रामायण, महाभारत, पुराना ये सारी जगह पे जो आप सीन वगैरह देखते हो ना, इसी तरीके का रहता है, यानी कि स्टोन का मेटल का जो है पूरा नक्काशी वगैरह किया जाता है। तो रामायण महाभारत अभी चल रहा था लॉकडाउन में, तो अगर आप लोगों ने देखा होगा तो उस घर में जो इतना नक्काशी किया रहता है ना, वो सारी यही सारी चीज़ों से बना रहता है। नटराज स्कल्पचर्स भी देखोगे काफ़ी ज़्यादा फेमस था चोला पीरियड से, और यहाँ पे शिव की, शिव देखोगे जो कि एसोसिएटेड है कॉस्मिक वर्ल्ड के एंड से, यहाँ पर डांसिंग पोजीशन में नटराज का हमेशा दिखाया जाता है। शिव है जो कि एक अपने आप को बैलेंस करते हुए दिख रहे हैं राइट लेग से। और तो ये जो पोस्चर है आपके शिव का, जो कि नटराज कहते हैं ना, नटराज जो यहाँ पे स्कल्पचर्स है वो अपने आप को बैलेंस कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग को ये ध्यान रखना है ना कि इनके राइट लेग और लेफ्ट लेग से क्या इनका प्रतीत हो रहा है। तो ये जो बैलेंस बना के रखे तो राइट लेग में आपको देखने को मिलेगा कि जो इग्नोरेंस है और फॉरगेटफुलनेस है, यानी कि माफ़ कर देना किसी को और किसी को इग्नोर कर देना, तो इस चीज़ों को जो है ना सप्रेस करने के लिए यहाँ पे वो काम करते हैं। वहीं अगर आप लोग लेफ्ट लेग से देखोगे तो वो क्या है ना कि इसमें जो है जो बुराइयाँ हैं, यानी कि मोह माया का जो आप देखते हो कि बहुत ज़्यादा मोह माया में हम लोग भी फंस जाते हैं, तो उस चीज़ों को हटाने के लिए जो है वो इनका एक पोस्चर है जिसको कि यहाँ पे भुगंत रसिस्तिका यहाँ पे स्टैंसेस कहा जाता है। Okay, sorry for the pronunciation, लेकिन आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पे देख लोगे। लेकिन जो मेन चीज़ है मैं वो आपको समझाने वाली हूँ। इनके जो फोर आर्म्स हैं वो आउट स्ट्रेच्ड है और मेन जो राइट हैंड है ना वो यहाँ पे अभ्यास हस्त है, यानी कि अभ्यास कर रहे हैं, प्रैक्टिसेस कर रहे हैं। और जो कुछ जेस्चर है वो क्या सजेस्ट करे कि जो अपर हैंड है उसमें आप देखोगे कि एक डमरू पकड़े हुए उनका फेवरेट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, जिससे कि वो जो है ना बीट ताल वो अपने आप को बना के रखते हो। जैसे कि आप लोग भी जो है आ, कभी भी फ्रस्ट्रेट होते हो या फिर आप लोग दिन भर में एक दो सॉन्ग तो ज़रूर सुनते होंगे आपके मूड के हिसाब से, जब आप अच्छा फील करते हो बुरा फील करते हो तो उस हिसाब से आप लोग ज़रूर सुनते होंगे। तो यही है नटराज जी की भी एक डमरू है राइट हैंड में, इस तरीके से याद रख सकते हैं कि उनको भी उनका म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है जो बहुत अच्छा सुनने में उनको मन करता है तो वो सुनते थे। जो अपर लेफ्ट हैंड है ना वो वहाँ पर आप देखोगे कि फ्लेम कैरी किए हुए है। वहीं अगर main left hand main left hand में आप देखोगे तो ढोला हंसता है और ये जो है अभ्यास जो हस्त है उसको राइट हैंड से कनेक्ट करता है, यानी कि वो अभ्यास कर रहे हैं, डोला हंसता है, ये दोनों हस्त को आप देखोगे कि ये कनेक्ट किया गया है। साथ ही साथ अगर आपके इसके इनके हेयर को देखेंगे तो इनके हेयर को ना लॉक किया गया है दोनों साइड से और एक सर्कुलर ज्वाला जो माला है उससे और गार्लैंड जिसमें आप कह सकते हो कि फूलों की जो माला है उससे वो जो है बंधा हुआ है। तो इस तरीके से जो नटराज की पोजीशन है, जेस्चर है, उनको बहुत अच्छे से ये डिस्क्राइब किया गया है। तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा कि दोनों हाथ में, चार हाथ में और दोनों पैर में किस किस तरीके का जेस्चर है और उससे क्या शो हो पा रहा है, तो ये चीज़ें ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हम लोग कौन सा देख रहे थे, तो यहाँ पर हम लोग देख रहे थे मिनी खजुराहो देख लिए और मिनी खजुराहो से हम लोग जो है बहुत सारे पॉइंट्स देखे हैं, जिसको एक बार फिर से मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि मिनी खजुराहो जो है यहाँ पे आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने रीस्टोर किया है कौन से, तो मरखंडेश्वर ग्रुप ऑफ टेम्पल को। मिनी खजुराहो आपका नगारा स्टाइल ऑफ टेम्पल है आ, और ये आपका जो वैन गंगा रिवर में है, इसको मिनी खजुराहो या खजुराहो ऑफ विदर्भा भी कहते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आ, बस ये इतना इतनी पॉइंट्स आप लोग को ध्यान में रखना है। बृहदेश्वर टेम्पल के बारे में आपको क्या ध्यान रखना है कि यहाँ पे कुंभ अभिषेक हुआ है तेईस साल के बाद। कुंभ अभिषेक का मतलब क्या है कि जो हेड होते हैं, Kumbh means head, crown of the temple, और अभिषेक मीन्स जो है रिचुअल बाथिंग होता है। उसके बाद यहाँ पे ये लॉर्ड शिव की मंदिर है, ये आपका किस रिवर में है, तो कावेरी रिवर में है। किनके द्वारा बनाया गया था, चोला एम्पायर राजा राजा के द्वारा बनाया गया था।
और साथ ही साथ ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में भी इनलिस्टेड है ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स के नाम से। साथ ही साथ ये द्रविडन आर्किटेक्चर की है। तो ये इतनी बातें आपको इस टेंपल के बारे में ध्यान रखना है। तो एक बुलेट्स पॉइंट्स के जैसा आप लोग हर एक टेम्पल्स के बारे में ध्यान रखिएगा। चोला आर्किटेक्चर के बारे में डिटेल आप देखोगे तो चोला आर्किटेक्चर जो है चोला चोला डायनेस्टी में और फिर उसके बाद पल्लव डायनेस्टी में काफ़ी ज़्यादा फ्लरिश हुआ। बहुत सारे फेमस टेम्पल भी देखने को मिलेंगे। इसमें से एक आप याद रख सकते हो गंगाई कोंडना चोलापुरम का, जिसको राजेंद्र फर्स्ट के द्वारा बनाया गया था। डोम शिफ्ट होता है, शिखारा और कैलाश है, गोपुरम के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा स्टोन और मेटल्स इस्तेमाल किया जाता है, जो कि रामायण महाभारत में भी आप लोग देख सकते हो। और जो फेमस है चोला डायनेस्टी के टाइम का, वो है नटराज स्कल्पचर। तो नटराज स्कल्पचर्स में जो है वो डांसिंग पोस्चर में भी है, उनके दो लेग है। लेफ्ट लेग, लेफ्ट लेग में आप देखोगे कि सॉरी राइट लेग में आप देखोगे कि, आ, कि वो यहाँ पे जो इग्नोरेंस और जो फॉरगेटफुलनेस है उसको यहाँ पे डिमांड कर रहे हैं। वहीं राइट हैंड में आप देखोगे, राइट लेग से आप देखोगे तो वो जितने भी मोह माया का जो जाल है उसको वो अपने से दूर कर रहे हैं। चार हाथ है उनका, जो अपर हैंड है उसमें डमरू पकड़े हुए, अपर राइट हैंड में वो डमरू पकड़े हुए, अपर लेफ्ट हैंड में वो फ्लेम पकड़े हुए, वहीं मेन लेफ्ट हैंड में आप देखोगे तो डोला पकड़े हुए। तो इस तरीके से आप लोग को ध्यान रखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। अब चोला आर्ट में भी यहाँ पे आपको जो है डांस देखने को मिलेगा। तो चोला आर्ट में कौन-कौन से डांस थे, तो भरतनाट्यम है, कथकली है, जो कि दो डांस फॉर्म आपको चोला पीरियड का देखने को मिलेगा। लॉर्ड शिव है जिनको कि यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है कराना डांस से। नटराज टेम्पल है जो कि चिदम्बरम में है और यहाँ पे श्रृंग शंगापानी टेम्पल है जो कि आपको कुंभा कुंभकोणम में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे नटराज, लॉर्ड नटराज की डांसिंग पोज भी है। ड्रामा की बात करें तो ड्रामा में क्या है, राजा राजेश्वरम नाटकम है और राजा राज, राजा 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 विजयम है, ठीक है। पेंटिंग की बात करें तो यहाँ पे पेरियापुरम का सीन आपको देखने को मिलेगा। ब्यूटीफुली बहुत अच्छे से डिपिक्ट किया गया है कैलाशनाथ टेम्पल में जो कांचीपुरम में है। विष्णु टेम्पल जो कि आपका यहाँ पे मलयादीपति में है, जिसमें कि five specimens of Chola painting यहाँ पे है। तो चोला आर्ट के बारे में डिटेल दिया गया है, डांस, ड्रामा और पेंटिंग तीनों आपको पता होना चाहिए। कुछ और आर्किटेक्चर देख लेते हैं जो कि न्यूज़ में था, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक आपको देखने को मिलेगा सुरंगा बवाड़ी। तो सुरंगा बवाड़ी है क्या, ये एक मॉन्यूमेंट है जिसको कि ancient water system of the Deccan plateau के तहत इसको सेलेक्ट किया गया है। और किसके द्वारा सेलेक्ट किया गया है, तो ये है वर्ल्ड मॉन्यूमेंट फंड के द्वारा। एक एनजीओ है जो कि इस तरीके से कुछ कुछ मॉन्यूमेंट्स जो होते हैं ना, उनको किसी ना किसी पर्पज़ के द्वारा उसको सेलेक्ट करते हैं ताकि कि लोगों में वो अवेयरनेस फैले, जिससे कि लोगों में पता चले कि इस तरीके का जो यहाँ पे मॉन्यूमेंट्स है वो क्यों था, किस लिए था और किस किस लिए ये इतना ज़्यादा प्रसिद्ध था। सुरंगा बवारी के बारे में देखें तो ये इंटर ये इंटीग्रल पार्ट है किसका, एंशिएंट कारेज सिस्टम का, जो कि एक तरीके का वाटर सिस्टम को, मतलब कि वाटर हार्वेस्ट सिस्टम का एक पार्ट है। साथ ही ये जो है आदिल शाही जो एरा था कर्नाटक में, उस समय इसको बनाया गया था। तो कारेज जो है मेनली मिडल ईस्ट रीजन में देखने को मिलेगा। और इंडिया में कारेज सिस्टम जो है कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो गुलबर्ग में, कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में ये देखने को मिलेगा कारेज सिस्टम। साथ ही साथ सेकंड यहाँ पे बेलम केव है, तो बेलम केव्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बेलम केव्स को हम लोग बेलम गुहालू भी कहते हैं आंध्र प्रदेश का, और ये सेकंड लॉन्गेस्ट केव है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। और पहला सबसे बड़ा केव कौन सा है? तो मेघालय का है क्रेम लियात प्राग केव्स, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे पहले कौन सा है, सेकंड नंबर में कौन सा है। तो फर्स्ट नंबर में आपको मेघालय का क्रेम लियात प्राग केव्स देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही ज़्यादा लॉन्गेस्ट है, और सेकंड लॉन्गेस्ट यानी कि लंबाई में ये बोला जा रहा है, सेकंड लॉन्गेस्ट आपका बेलम केव्स है जो कि आंध्र प्रदेश का है। थर्ड यहाँ पे है जहाज़ महल। तो जहाज़ महल है क्या? ये दो टू स्टोरेज शिप पैलेस है जो कि दो रिजर्वायर के बीच में देखने को मिलेगा। सुल्तान जो गयासुद्दीन खिलजी थे उनके द्वारा बनाया गया था। ये पॉसिबली किस लिए यूज़ किया जाता था? हरेम के लिए यूज़ किया जाता था और प्लेजर और साथ ही साथ रिक्रिएशनल कुछ रिसोर्ट था तो इसमें यूज़ किया जाता था। लोकेटेड कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है। जगह आपको पता होना चाहिए, जगह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बीबी का मकबरा अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये एक मोजोलियम है जो कि बिलीव किया जाता है कि यहाँ पे प्रिंस अजाम शाह के द्वारा ये बनाया गया है जो कि औरंगजेब के बेटे थे और अपनी मदर की याद में इसको बनाया गया है और मदर का नाम है दिलरास बानू बेगम, ठीक है। और ये औरंगाबाद में महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। इसको ताज ऑफ द डेक्कन भी कहा जाता है क्योंकि ताज महल जैसा ही थोड़ा सा आपको बीवी का मकबरा भी देखने को मिलेगा। सिरसा थेर माउंट, तो सिरसा थेर माउंट है क्या? सिरसा हरियाणा की एक डिस्ट्रिक्ट है और एक हाउस ऑफ माउंट्स है जो कि बिलीव किया जाता है कि यहाँ पे कुछ क्लूज़ मिले हैं जो कि एंशिएंट सिटी सरिशिका का। और सिरसा यहाँ पे बिलीव किया जाता है कि वन ऑफ द पुराने टाउन है जो कि हरियाणा में लोकेटेड है। तो ये पूछा जा सकता है कि सिरसा थेर माउंट कहाँ है, तो ये आपके हरियाणा में है। तो थोड़ा बहुत जो है जितने भी टॉपिक्स, जितने भी मॉन्यूमेंट्स आपके न्यूज़ में थे ना, उनकी क्रक्स पॉइंट आपको पता होना चाहिए। ओके, तो आते हैं फिर नेक्स्ट देखते हैं क्या टॉपिक है। अब हम लोग आते हैं पेंटिंग और अदर आर्ट फॉर्म्स में, जो कि अगेन वेरी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग लगेगा। पत्र चरित्र के बारे में देखते हैं। बहुत सारी पीसेस जो कि यहाँ पे पत्र चित्र, पत्र चित्र जो आर्ट है ना, उसका यहाँ पे डैमेज किया गया। क्यों? क्योंकि उड़ीसा में आप देखोगे कि साइक्लोन फैनी आई थी, तो साइक्लोन फैनी को तो मुझे ही लगता है कि मुझे नहीं लगता कि कोई भी इसे भूला होगा। तो साइक्लोन फैनी के कारण क्या हो गया कि पट्टचित्र जो आर्ट है उड़ीसा की वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे बर्बाद हो गई। तो पट्टचित्र आर्ट के बारे में देखते हैं। ये बहुत पुरानी कपड़े में बनाने वाली ये एक पेंटिंग है जो कि उड़ीसा से ये डिराइव किया गया। यूनिक प्लेस है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्योंकि एक पिक्टोरियल कंसेप्शन है, कंसेप्शन है, टेक्निक है पेंटिंग करने का, लाइन फॉर्म किया जाता है, कलर स्कीम, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा यूनिक है। इस तरीके की जो पेंटिंग है ना वो महापत्रा से देखने को मिलेगा, ओरिजिनल इसकी ओरिजिन है। और ये इंपॉर्टेंट आर्ट भी है क्योंकि ऑर्नामेंटे ऑर्नामेंटेशंस है, यानी कि लॉर्ड जगन्नाथ का यहाँ पे देखने को मिलेगा कि इनकी जो है यहाँ पे प्रतिमा भी है। कुछ फीचर्स अगर पट्टचित्र की अगर देखें तो यहाँ पे आर्टिस्ट जो है ना वो पेंसिल वगैरह यूज़ नहीं करते थे और चारकोल वो यूज़ नहीं करते थे, मतलब कि ड्राइंग के लिए। जैसे कि आप लोग अगर वाइट शीट में ड्राइंग भी करते हो तो पहले पेंसिल से आउटलाइन करते हो, फिर उसके बाद आप इसमें स्केच कलर या फिर डार्क कलर आप लोग इसको फिल करते हो। तो इसकी एक खासियत बात थी ना कि पेंसिल वगैरह यूज़ नहीं करते थे। और पट्टचित्र में आपको देखने को मिलेगा कि इसमें कंप्लीट जो है ना बॉर्डर होता था वो भी पेंटिंग ये फर्स्ट पेंट करने के लिए पूरा अच्छा से एक बॉर्डर होता था। जब ये पेंटिंग कंप्लीट हो जाता था तो फिर इसमें चारकोल का फायर लगाया जाता था, लैक्योर होते थे जो कि इनके सरफेस में होता था। इससे क्या है ना कि पेंटिंग जो है वाटर रेसिस्टेंस होता था और लंबे समय तक चलता, यानी कि पानी मारने पर भी ये पेंटिंग आपकी ख़राब नहीं होती थी। साथ ही साथ यहाँ पे जो है रिजिडिटी था कि इनके यूज़ ऑफ कलर्स में, पैटर्न्स में, यानी कि यहाँ पे बहुत ही कम कलर का इस्तेमाल किया जाता था, पैटर्न्स भी जो है लिमिटेड थे। तो एक रिजिड था कि उसी तरीके का हर टाइम यूज़ करना है, कोई नया यहाँ पे आपका जो है आ, किसी भी तरीके का डिज़ाइन यूज़ नहीं किया जाता था। थीम की बात करें तो मेनली ये लॉर्ड जगन्नाथ के ऊपर ही सारे पेंटिंग्स करते थे। और साथ ही साथ अगर क्राफ्ट मटेरियल और कलर की बात करें तो मटेरियल जो यूज़ करते थे पेंट करने के लिए वो यहाँ पे वेजिटेबल अर्थ और यहाँ पे आपके जो मिनरल सोर्सेज है उसी से कुछ कुछ सामान से वो यहाँ पे पेंटिंग करते थे। साथ ही यहाँ पे कैथ ट्री जो था वो यहाँ पे चीफ इंग्रेडिएंट्स है जिसको इस्तेमाल करते थे बेस बनाने के लिए। वाइट जो है वो यहाँ पे कॉर्न शील से प्रिपेयर किया जाता था। रेड कलर जो है कुछ मिनरल से, येलो कलर जो है वो हरीतला स्टोन से, ब्लू कलर जो है वो रामा राजा से और एक वैरायटी ऑफ इंडिगो था। ब्लैक कलर जो है वो यहाँ पे लैम्प ब्लैक और कोकोनट शेल से यहाँ पे आपका इस्तेमाल करते थे। तो जो जितने भी यहाँ पे सब्जी वगैरह है ना उसी से कुछ ना कुछ कलर ये एक्सट्रैक्ट करके अपने पेंटिंग में इस्तेमाल करते थे। कितना ज़्यादा ये लोग मेहनत करते थे, कैन यू इमेजिन। हम लोग जो है आज के आज के डेट में वाटर कलर ले आते हैं और इस तरीके से स्केच पेन ले आते हैं और स्केच कर लेते हैं, कलर कर लेते हैं। लेकिन ये लोग कितने ज़्यादा मेहनती थे, किस तरीके का ये लोग आर्ट करते थे, मतलब कि आप लोग भी सोचोगे एक पल के लिए तो आप लोग को भी लगेगा, है कि नहीं। तो जैसे जैसे टाइम पास होते गया पट्टचित्र आर्ट जो है ना वो यहाँ पे एक बहुत अच्छा खासा इसमें ट्रांजिशंस देखने को मिला। और फिर ये तुसाल सिल्क में, पाल्म में, एक सेकेंड, हाँ, पाल्म लीव्स जो होती है उसमें इस तरीके से जो है आपका डिज़ाइन बनते गया। रिलेटेड इन्फॉर्मेशन अगर हम लोग देखें तो रहू रघुराजपुर है, यानी कि पुरी में देखने को मिलेगा, जहाँ पे आइडेंटिफाई किया गया है इसको हेरिटेज विलेज, क्योंकि ट्रेडिशनल वर्क बहुत ज़्यादा होता था। पट्टचित्र से लेकर पेपर मास्क तक, वुडन कार्विंग तक, इस तरीके से डॉल भी बनाया जाता था। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको हेरिटेज विलेज का दर्जा भी दिया गया है। कुछ और इंपॉर्टेंट अगर स्क्रॉल पेंटिंग देखेंगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कलमकारी कहाँ की है तो यहाँ आंध्र प्रदेश की। कालीघाट पार्ट्स कहाँ है तो बंगाल की है। और ये पट पेंटिंग कहाँ है तो यहाँ पे राजस्थान में। चेरियाल पेंटिंग तेलंगाना और यहाँ पे पिछवाई राजस्थान। तो ये पेंटिंग जहाँ जहाँ की है ना, इस टेबल को तो ज़रूर आप लोग कहीं नोट डाउन कर लीजिए और रेगुलर जो है इसको आप लोग बार बार देखते रहो जिससे कि याद हो सके। पत्र पत्र चित्र तो समझ गए कि ये उड़ीसा का है, उसके अलावा भी जितने भी कंट्री, जितने भी स्टेट का यहाँ पे आपको पेंटिंग देखने को मिल रहा है इसको ज़रूर से आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं बगरू ब्लॉक पेंटिंग। तो ये है क्या, न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यूनियन टेक्सटाइल मिनिस्टर के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है टाइटन वाला म्यूजियम, ये बगरू में किया गया।
जो कि हैंड ब्लॉक पेंटिंग है, हाथों से बनाया हुआ ये ब्लॉक वाला टाइप का पेंटिंग है। तो इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। बगरू ब्लॉक पेंटिंग क्या है, एक ट्रेडिशनल टेक्निक है, फिर से ये पुराना ही टेक्निक है प्रिंटिंग का, जो कि नेचुरल कलर से ये किया जाता है। और कौन कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है, तो ये चिप्पा कम्युनिटी है, ये भी ध्यान रखिएगा, जो राजस्थान की एक कम्युनिटी है चिप्पा कम्युनिटी, जिनके द्वारा इस तरीके का पेंटिंग किया जाता है। ट्रेडिशनली अगर हम लोग देखें जो मोटिव्स प्रिंटेड है बगरू में, वो बहुत ही ज़्यादा बोल्ड लाइन से किए जाते हैं। और ये मोटिव्स में क्या क्या होते हैं, तो बहुत ही जंगली फ्लावर्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं, लीव्स होते हैं, प्रिंटेड जियोमेट्रिक पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। मेन कलर जो बगरू में यूज़ किया जाता है वो रेड और ब्लैक किया जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। कुछ और इंपॉर्टेंट ट्रेडिशनल ब्लॉक पेंटिंग अगर टेक्निक देखें इंडिया में तो कौन कौन से हैं, ये है आपका अजरक प्रिंट जो कि गुजरात का है। राजस्थान का देखेंगे तो वहीं पे अजरक है, डाबू है और संगनेरी है। मध्य प्रदेश की बात करें तो बाग पेंट है, बिरोगढ़ प्रिंट है, तो आंध्र प्रदेश की बात करें तो कलमकारी है, तो ये ध्यान रखिएगा ये सब। कलकत्ता, यहाँ पे आप देखोगे कि सेरमपुर है, वाराणसी एंड फर्रुखाबाद जो कि यूपी का है, ये सब इंपॉर्टेंट सेंटर है कहाँ का, तो ब्लॉक पेंटिंग के लिए, तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा। तो हैंड ब्लॉक पेंटिंग एक बार देख लीजिए, देख जैसे देख सकते हैं आप लोग इस तरीके का प्रिंट किया जा रहा है, हाथों से ये जो है ना आपका प्रिंट किया जाता है। मतलब समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये आपका एक हार्ड वर्क है और एकदम माइन्यूट वर्क है, कहीं भी आपका मिस्टेक हुआ तो फिर तो गया है कि नहीं। तो साड़ी सब में या फिर सूट या फिर आप लोग बेडशीट, ये सारे जगह पर जो भी डिज़ाइन देखते हो ना आप, ये तो हैंड ब्लॉक पेंटिंग इसी को कहा जाता है। एक और देख लीजिए जो कि आप बेटर समझ पाओगे, देखिए इस तरीके से आपका जो है हाथों से ये पेंटिंग किया जा रहा है, मीन्स कितना ज़्यादा खूबसूरत होता है और ये कितना ज़्यादा ये मेहनत वाला होता है। तो इस तरीके से ब्लॉक पेंटिंग आप लोग को नहीं समझ में आ रहा होगा, तो ये ब्लॉक इस तरीके से एक ब्लॉक से आपका ये बनाया जा रहा है, इसलिए इसको जो है हैंड ब्लॉक पेंटिंग कहा जाता है। ओके, तो ये आप लोग समझ गए। अब कुछ और आर्ट फॉर्म्स देख लेते हैं जो कि न्यूज़ में रहा है। तो ये है पहले पिथौरा पेंटिंग। तो रिसेंटली पिथौरा पेंटिंग के बारे में आप लोग सुने होंगे कि पहली बार यहाँ पे वर्कशॉप किया गया है और ये कुछ स्टूडेंट्स के लिए किया गया जो कि 45 स्कूल से दिल्ली में आए थे। और पिथौरा जो है एक रिचुअलिस्टिक पेंटिंग है जो कि दीवालों पे किया जाता है, और राथवास, भील्स और नाइकास जो गुजरात और यहाँ पे मध्य प्रदेश के जो कुछ ट्राइब्स है ना, उनके द्वारा ये जो है पिथौरा पेंटिंग किया जाता है। तो पिथौरा पेंटिंग आपके दो जगह से है, यानी कि गुजरात से और मध्य प्रदेश से, इन दोनों जो यहाँ पे ट्राइब्स है उनके द्वारा ये आपका काम किया जाता है, वॉल पे किया जाता है। ठीक है, सेवन हॉर्सेस यहाँ पे कैरेक्टराइज किया गया है, seven horses representing the seven hills जो कि यहाँ पे कुछ एरिया को सराउंड करते हैं। तो मेन मेन बात याद रखिएगा कि कौन कौन से स्टेट के स्टेट में इस तरीके की पेंटिंग एग्जिस्ट करती है, और उसके बाद अगर और भी याद कर सकते हो तो ट्राइब्स वगैरह ज़रूर याद कर लीजिएगा कि किन के द्वारा ये पेंटिंग आपका इस्तेमाल किया जाता है। आप लोग देखोगे कि इमेज, ये जो इमे, इमेजनरी जो होती है, यानी कि यहाँ पे जो आपका इमेज वगैरह जो इस तरीके का पिथौरा पेंटिंग का बनाया जाता है, वेडिंग में बनाया जाता है, फेस्टिवल्स कुछ सेलिब्रेशंस में भी देखने को मिलेगा। सुलावासी सुलावेसी आर्ट बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। तो एक केव पेंटिंग है, केव पेंटिंग मैंने कहने का मतलब है कि इस तरीके से गुफा है उसमें पेंटिंग किया गया, और ये सुलावेसी आइलैंड जो इंडोनेशिया का है वो उसमें ये इस तरीके का पेंटिंग देखने को मिलेगा, जिसको कि यहाँ पे new lights of beginning of modern religious culture में इसको डिस्कवर किया गया है। ये एक तरीके का केव पेंटिंग है जो कि इंडिया के, इंडोनेशिया के जो आइलैंड ऑफ सुलावेशी है वहाँ पे पाया गया है। तो ये पेंटिंग जो है ना एक लाइम स्टोव केव जो 2017 में था, अ, 17 का था, तो वहाँ पे ये डेट किया गया है कि 44,000 ईयर्स अगो इस तरीके का आपका जो है पेंटिंग बनाया गया है और यूरेनियम सीरीज जो एनालिसिस है वो उस समय जो है इसका इस्तेमाल करके ये सारा काम किया गया है। तो थोड़ा बहुत याद रखिएगा कि सुलावेसी आर्ट कहाँ का है, तो इंडोनेशिया का है, केव पेंटिंग है, ये आपका जो है केव्स वगैरह में बनाया गया है, तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा। पिथौरा पेंटिंग कहाँ की है, तो गुजरात और मध्य प्रदेश में है, यहाँ के ट्राइब्स के द्वारा बनाया जाता है, जैसे राथास, भील्स, नाइक्स, तो ये सारा आपको जो है देखने को मिलेगा और दीवारों पर बनाया जाता है। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं डांस और म्यूज़िक, ठीक है। तो एक एक करके ज़रूर याद कीजिएगा, यही सारी चीज़ें याद करनी ही रहती है और ज़्यादा आप लोग को आर्ट एंड कल्चर में इतना ज़्यादा नहीं, आप लोग को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप लोग सोचते हो कि मैम क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो यहाँ पे जो आपका एक साल में जितने भी न्यूज़ होते हैं ना आर्ट एंड कल्चर के, और जो मैगजीन में आपको पर्टिकुलरली देखने को मिलेगा, तो आर्ट एंड कल्चर के लिए मैं एकदम सजेस्ट करूँगी ना कि जो आपके करंट में होते हैं ना वही टॉपिक को रेफर करो। मत जाइए आप लोग नितिन सिंघानिया के बुक पढ़ने, क्योंकि नितिन सिंघानिया के बुक में ना बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स में दिया गया है, जो मुझे ऐसा लगता है कि वो इतनी मोटी बुक पढ़ोगे ना तो वो आपका आ, मुझे इफ़ेक्टिव नहीं लगता, उतना ज़्यादा टाइम उसमें आप दोगे लेकिन उसका आउटपुट बहुत कम दिखता है। तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी जब एनालाइज करोगे तो आप लोग को ये मिलेगा ना कि क्वेश्चंस जो है करंट से ज़्यादा आते हैं एज़ कंपेरिजन टू कि आप लोग नितिन सिंघानिया की बुक उठा के पढ़ लो। आ, मैं रेफर करूँगी कि एन सी ई आर टी की बुक पढ़िए, जो इलेवन ट्वेल्व की फाइन आर्ट्स की बुक आती है वो बुक बहुत अच्छी है, उसमें आपका एक एक चीज़ के बारे में बहुत ही अच्छे से डिटेल दिया गया है, तो I will refer that book. Okay, so guys आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट हम लोग डांस एंड म्यूजिक स्टार्ट करेंगे और भी जितनी आपकी पार्ट्स बची हुई है ना PT 365 की, मैं जल्द ही कंप्लीट कर दूंगी, आप लोग परेशान मत हो। ओके, सो अगर आपको ये लेसन अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट कोई सजेशन है तो कमेंट कीजिएगा एंड मेक श्योर कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। Thank you.